नमश्कार दोस्तों, स्वायुत है आप सभी का हमारी चैनल पर आज हम आपको मसूरों से खून आने की समस्या से चुटकारप आने के लिए कुछ घरेलिनस्कों के बारे में बताएंगे मसूरों से खून आना मसूरों से जुड़े रोगों का सबसे आम संकेत होता है लेकिन यह कई अन्य स्वास्त समस्याओं का भी संकेत होता है कभी-कभी मसूरों में खून आने की समस्या अत्यदिक रगड के साथ ब्रश करने या ठीक से फिट ना होने वाले डेंचर पहने से भी हो सकती है मसूडों से बार-बार खून आना अन्य गंभीर परिस्तितियों का संकेत दे सकता है जिनमें पेरोडेंटर्स जो की मसूडों के रोग का एडवांस रूप है विटामिन्स की कमी, प्लेटिलेट्स में कमी, गर्भवस्ता के दौरान, हार्मोनल परिवर्दन आदिशामिल होते हैं तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको इस समस्या से चुटकारा पाने के लिए कुछ घरे लिनुसकों के बारे में बताएंगे सबसे पहले एक निवेदन उन सबी दर्शकों से, जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आये हैं करपे हमारे चैनल की सदस्ता को जरूर ले लें, तक कि आफ हम से जुड़े रहें, हमारे दोरदी गई जानकारी को रोज देख पाएं और उनसे फाइदा बिठा सकें साथ ही सही चैनकारी के लिए इसे अंतितक सरूर दिखेगा एक चमश नारियल तेल लेकर उसे अपने मूँ में ले लीजे और करीबन 10-15 मिनिट तक इससे मूँ में कुल्ला कीजे आप इस उपाएं को दिन में एक बार अपनाईए नारियल तेल में प्राकर्टिक हीलिंग प्रॉपर्टीज होती हैं जिसके कारण मसूरों से खून आने की समस्या से राहत मिलती है इसके अतिरिक्त इसमें एंटी इंफ्लामेटरी और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज भी होती हैं जोकी ओरल हेल्थ के लिए काफी लापकारी होती है. दोस्तों, आप इसमें लॉंग के तेल का इस्तमाल भी कर सकते हैं. इसके लिए एक टीस्पून नारियल तेल में दो बूंदें लॉंग के तेल की मिला लीजे. अब इसे मसूडों पर लगाकर पांच से दस मिनिट के लिए छोड़ दीजे. उसके बाद आप मूग को साप कर लीजे. दिन में दो बार इस उपाय को अपनाने से आपको राहत मिलेगी. नमक का पानी मूग की सबी समस्यों को दूर करने का एक बहुत ही महत्पून इलाज माना जाता है. इसके लिए एक किलास गरम पानी में एक चमर्च नमक मिला लीजे. आप इस पानी से कुल्ला करें. दिन में दो से तीन बार यह उपाय करने से आपको राहत मिलेगी. दोस्तों आप इसमें शहद का इस्तमाल भी कर सकते हैं. थोड़ा सा शहद अपनी उंगलियों पर लेकर उससे मसूरों पर हलके हाथों से मसाज कीजे. दिन में दो बार यहाँ उपाय करने से आपको जल्द ही आराम मिल जाएगा शहद एक एंटी बैक्टिरियल की तरह काम करता है जो मसूडों से खून आने की समस्या को कम करता है साथ ही इसकी हीलिंग वा एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टीज मसूडों की सूजन से भी आराम देती है आपको शायद जानकर हैरानी हो लेकिन टी बैक्ट भी मसूडों से खून आने की समस्या का उपचार करती है इसके इस्तमाल के लिए एक कप गरम पानी में एक टी बैक्ट डाल कर 10-15 मिनिट के लिए छोड़ दीजे अब टी बैक्ट बाहर निकाल कर उसे ठंडा होने दें टी बैक्ट को अपने मसूडों पर लगाकर 5 मिनिट के लिए छोड़ दीजे इससे आपको काफी आराम मिलीगा तो दोस्तों यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इससे लाइक, शेयर और कमेंट सरूर कीजेगा इससे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद